जैहिन तो आज की इस कच्छा में हम बात करने वाले हैं समतापी जीव और बिसमतापी जीव समतापी जीव और बिसमतापी जीव में अंतर क्या होता है उनमें विविद्धाय क्या होती है तथा उनमें भोजन किस प्रकार का होता है और वे किस प्रकार के आवास में रहना पसंद करते हैं, हम लोग इसके बारे में जानेंगे तो गाइज हम लोगों का इसमें पहला टापिक है, वह है समतापी जीव, जिसे बोलते हैं वार्म ब्लडेड एनिमल, मतलब उष्ड रखती जीव, मतलब वे जीव जो गर्म अस्थानों पर आसानी से रह सकते हैं, या वे जीव जो गर्म वातावरण को पसंद करते हैं, उसे ह हम लोग उष्ड रखती हैं जीव कहते हैं, अब गाइज यहां पर है सम, सम मतलब समान, वो गड़ित वाला सम नहीं है कि सम संख्या भी सम संख्या, यहां पर सम का मतलब है समान, और तापी मतलब ताप, तो मतलब समान ताप, तो ऐसे जीव जो समान ताप पर रहते हैं, उ तंडी का मोसम है फर्चंड ठंडी पड़ रही है बले भी हम लोग नहां ले बले हमारे बाहर से जो है हमारा जो बाहरी आवर्ड जो हमारा त्वचा है एकदम ठंडा पर जाये लेकिन जो हमारे सरीर का तापमान होता है वह होता है 37 degrees Celsius अगर फारेनाइड मिले तो 98 में दसमलोग अच्छा फारेनाइड तो गाइज यहाँ पर जो हमारे सरीर का तापमा 37 degrees Celsius होता है या इससे 1 degree Celsius भी कम नहीं होगा क्यों कम नहीं होगा क्योंकि हम लोग समतापी जीओ है समतापी जीओ में वे एक समान ताप पर रहते हैं जो समतापी जीओ होते हैं समान ताप पर रहना पसंद करते हैं इसलिए उनका तापमान कम नहीं होता है तो गाइज इसका एक्जामपल होता है अस्तंधारी अस्तन दारी जीव में जैसे मानव मानव में नर वा मादा दोनों आते हैं जो नर होते हैं उनमें भी अस्तन पाया जाता है जो मादा होती हैं उनमें भी अस्तन पाया जाता है सिफ़ फर्ग इतना है कि जो मादा होती हैं उनमें अस्तन ग्रंथिया होती है जिसके काणर उनमें दुख्धर का निर्माण होता है और जो मानव जो नर होता है उसमें अस्तन पाया जाता है लेकिन अस्तन ग्रंथिया नहीं पाई जाती हैं तो guys आप लोग जानगे आस्तंदारी जीव में मानवजात मानवजात में नर्वमादा दोनों आते हैं इसके बाद है guys पच्छी पच्छी भी guys जो होते हैं ये भी समताफी जीव में आते हैं जो पच्छी के पंक होते हैं वे उड़ने के लिए तो काम आते हैं साथ साथ वे उ उसके पंग को फैला कर अगर उसके अंदर को टच करे आप उसे असपर्स करे तो आप लोग देखिएगा वहाँ पर ताप मान होता है वहाँ का ताप अधिक होता है क्यों अधिक होता है क्योंकि वे ताप को नियंत्रित करते हैं उड़ने के साथ साथ उसमा को नियंत्रित करत तो गाईज यह होता है समतापी जीव का एक्जामपल असंधारी वा पच्छी अब आईए हम लोग जानते हैं विसमतापी जीव वार में ब्लडेड एनीमल वार कोल्ड ब्लडेड एनीमल को बोलते हैं सीत रक्ती जीव सीत रक्ती जीव वे जीव जो ठंडे अस्थानों पर राना पसंद करते हैं तथा और गाईज इसमें जो होता है इसमें जो बाहरी वातावर अड़ होता है समतापी जीव में यह जीव bubble के रक्त पर उसके खोन पर किसी भी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं डालता है लेकिन ज बिसम तापी जिव होता है। इनने में जो बहरी वातावरण होता है। या सीदे इनके आंतरी भाग में उपस्तित ब्लड को प्रभावित करता है। गाई जिया होता इसमें अंतर इसे हम लोग बिसम तापी बिसम मतलब गडित वाला बिसम नहीं बिसम मतलब भिन और तापी मतलब ताप भिन भिन ताप पर रहने वाले जिव को हम लोग बिसम तापी जिव काते हैं और इसे हम लोग सीत रगती है जिव अर्था ठंडे प्रद पर बोजन को कम खाते हैं जो सम्तापेजी होते हैं ये भोजन को अत्यदिक मात्रा में खाते हैं और इसका example हो जाएगा कीड कीड में गायज जैसे रेगने वाले सरीस्रिब में हो गया साप और उभयचर में मेड़क जल में रहता है तो उसके सरीर का तापमान कुछ और जब फल पर उता है और उसका तापमान होता है और उसमें कम भोजन खाने वाले दおお जीव आते हैं यह सदा इनके शरीर का तामान एकदम नियंतरिद होता है इनके सरीर का तापमान बदलता रहता है तो guys I hope वीडियो आपको अच्छा लगाओगा आप लोग इसके साथ ले लीजिए तो guys मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत